Hello friends, BSc second semester chemistry जो हम लोग Unit 5 देख रहे हैं, Solid State ठोस अवस्था। तो आज हम इसमें देखेंगे Methods For Determination Of Crystal Structure, मतलब क्रिस्टल स्ट्रक्चर की आंतरिक संरचना आप कैसे ज्ञात कर सकते हो, उसकी संरचना कैसे ज्ञात कर सकते हो। तो उसकी दूसरी नंबर विधि देखेंगे पाउडर विधि के बारे में आज, ठीक है। इसके पहले वाले video में हमने लाउवे की स्पॉट विधि देखी थी, इस video पे देखेंगे पाउडर विधि के बारे में, Powder Method के बारे में। देख सकते हो ये चित्र आपकी स्क्रीन पे शो हो रहा है, इसको पूरा बहुत ही आसानी से हम लोग समझेंगे, ठीक है। तो यार प्लीज़ video को लास्ट तक देखना, वीडियो स्किप ना कीजिएगा क्योंकि टॉपिक आपका इंपॉर्टेंट है। तो चलो बात करते हैं Methods For Determination Of Crystal Structure, ठीक है, पाउडर विधि। तो इस विधि का प्रतिपादन जर्मनी के साइंटिस्ट डीवाई तथा सेरर, ठीक है, डी वाई एंड सेरर ने किया था, ठीक है। इस विधि का प्रतिपादन जर्मनी के साइंटिस्ट डीवाई तथा सेरर ने किया था। अमेरिकी वैज्ञानिक हल ने भी इसका इस विधि का प्रयोग किया था। मतलब कि इसका प्रतिपादन किसने किया, डीवाई तथा सेरर ने। और जो अमेरिकी वैज्ञानिक हल थे उन्होंने भी इस पाउडर विधि का मतलब प्रयोग किया था, ठीक है। देख सकते हो ये इसका पूरा चित्र है आपका पाउडर विधि का, ठीक है। इसी को अभी आपको बना के भी पूरा समझाते हैं। तो देखो ये Powder Method का चित्र हो गया आपका, ठीक है। इसी को देख लेना यार, सही से आप बना लेना, ठीक है। तो आप बनाने की कोशिश की है। तो देखो Powder Method का चित्र ये आप देख सकते हो, ठीक है। आप देखो इस पर आपको करना क्या है, सिंपल जब क्रिस्टल की स्ट्रक्चर आपको ज्ञात करनी हो तो आपको उस पर एक्स रे को गिराना होता है, मतलब एक्स किरण को गिराना होता है। तो इस विधि पे आप एक्स रे जो गिराओगे, देखो यहाँ पे मान लो कोई एक्स रे ट्यूब लगी हुई है आपकी, ठीक है। एक्स रे ट्यूब यहाँ पे आपकी मान लो कोई लगी हुई है यहाँ पे, ठीक है। एक्सरे की ट्यूब यहाँ पे आपको लगा देनी है जिससे एक्स किरण जाके आपको क्रिस्टल पे डाल दी है, ठीक है। तो ये मान सकते हो आप, देख लेना, ठीक है। तो इसको बनाना है आपको ट्यूब को एक्सरे की, तो ये आपकी एक्सरे ट्यूब है, ठीक है। इसी से आपको एक्स किरण को पहुंचाना है वहाँ। तो ये रे आपकी यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे पहुँचेगी जाके, ठीक है। इसको थोड़ा सीधा बना लेते हैं। तो देखो ये आपका ऐसे हो जाएगा, ठीक है। ये एक्सरे आपकी, आपकी जब इस पर पड़ेगी जाके, फिर इससे आपकी ये कहाँ आएगी, क्रिस्टल पे। तो क्रिस्टल का ये जो Powder Method है, इस पे आपको क्रिस्टल नहीं रखना होता, क्रिस्टल का पाउडर थोड़ा सा चूर्ण वो एक मिलीग्राम भी आप रख सकते हो, मतलब कम से कम एक मिलीग्राम भी ले सकते हो और ज़्यादा भी ले सकते हो, ठीक है। तो मान लो किसी हम इस पतली सी नली पे आपका क्रिस-, इसका क्या करें, क्रिस्टल का पाउडर भर रहे हैं, ठीक है। इसी पाउडर पर हम एक्सरे को गिराएंगे और पता करेंगे इसकी आंतरिक स्ट्रक्चर को, ठीक है, इंटीरियर स्ट्रक्चर को पता करेंगे। तो ये पी नाम की एक नली है जिस पर पाउडर भरा हुआ है, ठीक है, किसका, क्रिस्टल का। आप देखो इस पर क्रिस्टल पर पाउडर भरा हुआ है, इस पर हमने एक्सरे को गिराया, ठीक है। जब एक्सरे इस पर गिरेगी तो इसका क्या हो जाएगा, विवर्तन हो जाएगा, अर्थात ये फैल जाएगी, ठीक है। देखो विवर्तन से मतलब ये होता है कि प्रकाश के मुड़ने की घटना, किरण के मुड़ने की घटना ही आपकी डिफ्रैक्शन विवर्तन कहलाती है, ठीक है। डिफ्रैक्शन या विवर्तन क्या होता है, प्रकाश के मुड़ने की घटना। देखो मान लो प्रकाश इस झिर्री पे पड़ा और ये ऐसे पूरा मुड़ गया, ठीक है। तो ये मुड़ने की घटना ही आपकी क्या कहलाएगी, जो प्रकाश मुड़ा हुआ है यही आपकी विवर्तन कहलाएगी। तो देखो यहाँ से प्रकाश आपका इस टाइप से मुड़ता चला जाएगा, देखो ये यहाँ पे आपका ऐसे, ठीक है, इस टाइप से किरण आपकी मुड़ती चली जाएगी, जो कि एक शंकु का आकार ले लेगी, ठीक है, एक शंकु का आकार, एक कोन का आकार ले लेगी, ठीक है। देख सकते हो यहाँ पे इस टाइप से एक कोन का आकार ले लेगी ये, ये जो आपका विवर्तन हुआ है, ठीक है, इस विवर्तित किरणें जो है ये कोन का आकार ले लेंगी, इसे कहते हैं आपका क्या, कोन ऑफ डिफ्रैक्शन, ठीक है। तो कोन ऑफ आपका क्या, ये किस टाइप की किरणें डिफ्रैक्स, डिफ्रैक्शन हुई हुई, जो कि आपकी क्या है, मतलब डिफ्रैक्शन मतलब विवर्तन, विवर्तित किरणें हैं ये, ठीक है। तो कोन ऑफ डिफ्रैक्टेड इसलिए लिख दिया यहाँ, ठीक है। तो ये देख सकते हो विवर्तित किरणें हैं आपकी। तो इसी से आप आंतरिक स्ट्रक्चर को पता कर सकते हो, इस जो, जो कोन बना है इसी का अध्ययन करके आप पता कर सकते हो कैसा क्रिस्टल है, उसका स्ट्रक्चर कैसा है, ठीक है। तो देख सकते हो ये आपकी पूरी Powder Method है, आसानी से आप इसको समझ सकते हो, ठीक है। इस पर आपको क्या करना है, पी नाम की नली पे पाउडर भरना होता है, ठीक है, किसका, क्रिस्टल का, ठीक है। तो ये बात है आपकी Powder Method की, ठीक है। तो इस पे आप एक मिलीग्राम पदार्थ भी ले सकते हो या उससे ज़्यादा भी, मतलब आपको बता रहे हैं कि आप अगर एक मिलीग्राम भी पाउडर ले लो तब भी आपका ये काम हो जाएगा, ठीक है। तो इस विधि का प्रतिपादन जर्मनी के साइंटिस्ट डिवाई तथा सेरर ने किया था। अमेरिकी वैज्ञानिक हल ने भी इस विधि का प्रयोग किया था, ठीक है। अब आगे विवर्तन विधि में बड़े क्रिस्टलों की आवश्यकता पड़ती है, विवर्तन विधि मतलब जो लाउवे की स्पॉट विधि देखी, जबकि इसमें छोटे-छोटे क्रिस्टल की बड़ी संख्या को प्रयुक्त करते हैं, ठीक है, छोटे-छोटे क्रिस्टलों की बड़ी संख्या को प्रयुक्त करते हैं। और इसमें देखो आप छोटे-छोटे क्रिस्टलों की बड़ी संख्या को आप प्रयुक्त कर सकते हो, मतलब उसके पाउडर को भी ले सकते हो। फिर कहा गया इसमें एक मिलीग्राम पदार्थ भी पर्याप्त है, अगर आप एक मिलीग्राम पदार्थ भी ले लो तब भी आपका वो पर्याप्त होगा, ठीक है। तो ये बात है। आगे देखो इस विधि में पदार्थ के पाउडर चूर्ण को एक पतली नली पी में लिया गया है, ठीक है, या लिया जाता है। देख सकते हो इस पतली नली पी पे हमने इस पाउडर को लिया है, किसके, क्रिस्टल के पाउडर को, ठीक है। तो आसानी से एकदम इतना आपको कर लेना है, ठीक है। अब आपकी जब ये किरण आपकी इस पे आके पड़ेगी, देखो इस पाउडर परत पर एक्सरे पड़ने के पश्चात विवर्तित हो जाती है तथा फोटोग्राफिक प्लेट पर गिरती है। ये फोटोग्राफिक प्लेट पे देख सकते हो आपकी गिर रही है और शंक्वाकार आपका डिफ्रैक्शन हो रहा है, ठीक है। देख सकते हो फोटोग्राफिक प्लेट पर गिरती है, ठीक है। अब आगे देखो एक्सरे पड़ने के पश्चात विवर्तित हो जाती है, देख सकते हो आपका कोन ऑफ डिफ्रैक्टेड रेज, ठीक है। आप क्रिस्टल जालक के प्रत्येक सेट के लिए एक कोण थीटा होता है जो कि ब्रैग समीकरण का पालन करता है। तो ब्रैग समीकरण क्या होता है आपका, ठीक है, ब्रैग समीकरण होता है एन लैम्डा बराबर टू डी साइन थीटा, ठीक है, एन लैम्डा बराबर टू डी साइन थीटा, ये आपका ब्रैग समीकरण होता है। इसी के थीटा कोण जो है इसी का ये पालन करती है, यही कहा गया ब्रैग इक्वेशन जो है इसी का ये जो कोण आपको थीटा दिख रहा है उसी की बात आपको थीटा की बताई गई है, ठीक है। तो देखो आगे पढ़ो आपका, ये आपका ब्रैग इक्वेशन हो गया। कहा गया था क्रिस्टल जालक के प्रत्येक सेट के लिए एक कोण थीटा होता है जो कि ब्रैग समीकरण का पालन करता है। ये जो कोण थीटा है ये ब्रैग समीकरण का पालन करता है, ठीक है। आगे आपसे कहा गया देखो एक को थीटा होता है जो कि ब्रैग समीकरण का पालन करता है। आप फोटोग्राफिक प्लेट को खोलकर अलग कर लेते हैं। इस प्लेट की प्रत्येक रेखा पर जालक तल के सेट निशान लगाकर इन्हें नाप करके एक्स का सही मान ज्ञात करते हैं। ठीक है, यदि फिल्म की रेडियस, यदि फिल्म की त्रिज्या स्मॉल आर है तो तीन सौ तीन सौ साठ डिग्री के स्कैटरिंग एंगल के संगत परिधि टू पाई आर होगी। तो x upon two pi r equal to two theta upon तीन सौ साठ डिग्री, तो थीटा इक्वल टू तीन सौ साठ degree into x upon four pi r. ठीक है, तो ये थीटा का मान आप इससे निकाल सकते हो, इस फॉर्मूले से देख सकते हो। इसकी Powder Method की हमने यहाँ पे भी आपको बना के दिखाया हुआ है पूरा, ठीक है, कि कैसे आपकी ये रेत जो है कैसे आपकी फैलती है, ठीक है, देख सकते हो यहाँ पे आप, ठीक है। फोटोग्राफिक में वलयों का क्रम आपको यहाँ पे देख सकते हो पूरा दिखाया गया, ठीक है। फोटोग्राफिक प्लेट पर जब गिरती है तो उस पर जो वलय बनते हैं उसी का क्रम आपको उस पर दिखाया गया था, ठीक है। तो ये बात देख सकते हो, ये आपका पूरा है कि फोटोग्राफिक ब्रैग समीकरण का पालन करता है। फोटोग्राफिक प्लेट को खोलकर अलग कर लेते हैं और इस प्लेट की प्रत्येक रेखा पर जालक तल के सेट का निशान लगा लेते हैं और इन्हें नापकर एस एक्स का मान निकालते हैं, ठीक है। तो आसानी से आप ये कर सकते हो, ठीक है। पूरा आप देख सकते हो, थीटा का मान निकाल सकते हो इससे और क्रिस्टल की आंतरिक संरचना भी ज्ञात कर सकते हो, ठीक है। तो ये देख सकते हो भैया, ये था आपकी Powder Method जिससे आप क्रिस्टल की आंतरिक संरचना ज्ञात कर सकते हो। तो इसके पहले वाले वीडियो पे हमने लाउवे की स्पॉट विधि भी देखी थी, ठीक है। तो दोनों वीडियो इंपॉर्टेंट थे तो उनको भी जाकर देख लेना, ठीक है। तो यार वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक भी कर देना। Okay, thanks for watching this video.